Hello everyone, welcome to engineer Rajiv Tawde's YouTube channel. इस वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ कि वीडियो बनाते समय कभी-कभी COPYRIGHT CLAIM आता है, तो उससे ज़्यादा कुछ डरने की बात नहीं है। COPYRIGHT CLAIM और कॉपीराइट स्ट्राइक दोनों अलग बातें होती हैं। यह वीडियो स्पेशली content creators के लिए है। मैं भी कंटेंट क्रिएट करता हूँ, तो पहली बार मुझे COPYRIGHT CLAIM कुछ आया था, तो आ, मैं तो हमेशा सोचता हूँ कि कुछ मतलब ऐसा म्यूज़िक ना यूज़ करूँ कि जिससे COPYRIGHT CLAIM आ जाए। लेकिन कभी-कभी कैसे होता है कि आ, एक पब्लिक प्लेस में हो, आ, जैसे ये जो वीडियो था वो गरबा का वीडियो था, और उस गरबा के वीडियो में बैकग्राउंड में जो गाने प्ले हो रहे थे तो वो ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट इसमें मेरे वीडियो के साथ जो रिकॉर्डिंग हो रही थी बैकग्राउंड में उस ऑडियो की, तो वो उसका इशू मतलब कॉपीराइट इशू आ गया। तो इसलिए मैंने क्या किया कि ये जो वीडियो है उसको जल्दी से मैंने प्राइवेट पर कन्वर्ट कर दिया, यानी कि अभी ये पब्लिक मोड पे जैसे बाकी वीडियो है वैसे नहीं है, ये प्राइवेट मोड पे है। इससे ऑब्वियसली मेरे व्यूज़ तो नहीं बढ़ रहे हैं थर्टी फोर। तो COPYRIGHT CLAIM जो होता है ना, उसमें क्या होता है कि से सपोज़ अभी आ, पीछे से आ, मतलब पता ही नहीं था कि मतलब वो गाने कुछ चल रहे थे, लेकिन उसका कुछ इशू आ सकता है करके, तो अभी कैसे निकालना होता है वो मैं दिखाता हूँ। ये यहाँ पे सी डिटेल्स पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में अगला स्क्रीन जो आता है, आ, ये देखिए वीडियो कॉपीराइट डिटेल्स करके ये दिखा देता है यहाँ पर, और यहाँ पे लिखा है आ, कि not affected, the content ID claim on your video does not affect. और ये वैसे भी ये प्राइवेट मोड पे किया हुआ है, तो मैं इशू ये solve होने के बाद में ही आ, मैं इसको वापस पब्लिक मोड में मैं चेंज करूँगा इस वीडियो को, विजिबिलिटी को इस वीडियो के। तो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे वो लिखा हुआ आता है यहाँ पर। ये देखिए thirty nine point one one two forty point two four video का जो ड्यूरेशन है, इस ड्यूरेशन में यहाँ पर आ, कुछ है म, मतलब जो गाना जो है, लेकिन नो रिस्ट्रिक्शंस है तो भी, लेकिन आ, मुझे इसको अभी निकाल देना है। और भी कुछ मल्टीपल थे आ, इस वीडियो में, पाँच से सात कुछ थे, तो उनको मैंने अभी निकाल दिया है। तो ये देखिए यहाँ पर भी एक और एक है, तो वहाँ पे लिखा है कि अट्ठाईस से अट्ठाईस पॉइंट थ्री टू, अट्ठाईस, अट्ठाईसवा मिनट से लेके तीसवा मिनट थर्टी सेवन सेकेंड तक कुछ इशू वो था। तो इम्पैक्ट तो वैसे लिखा है वहाँ यहाँ पर impact on the video no restrictions करके, लेकिन फिर भी ये वन बाय वन मैं इसको निकालने को देखता हूँ। तो दो तीन दिन से मैं ये करता हूँ, ये काम कर रहा हूँ इनफैक्ट। तो पाँच सात जो थे इश्यूज़ वो मैंने रिजॉल्व कर दिए हैं, और अभी ये सिर्फ दो इशू बाकी हैं। तो उसके लिए कैसे करना है ये देखिए, यहाँ पर ये क्लिक करना है और ये ऐसे ऑप्शंस आते हैं यहाँ पर कि ट्रिम आउट सेगमेंट, यानी कि अभी जो मैंने ड्यूरेशन जो दिखाया था वीडियो का, उतना ही ड्यूरेशन को कट कर सकते हैं या उतने ही ड्यूरेशन को पीछे का जो सॉन्ग जो है उसको रिप्लेस कर सकते हैं या सॉन्ग को ही हम म्यूट कर सकते हैं। यानी कि वीडियो में जो पिक्चर जो रहेगा वो तो दिखाई देगा उतने ड्यूरेशन में, लेकिन पीछे का जो बैकग्राउंड जो सॉन्ग है उसको मैं म्यूट कर दे सकता हूँ। तो मैंने एक दो बार ये ट्रिम आउट सेगमेंट भी कर दिया था और ये म्यूट सेगमेंट मैंने बहुत, म्यूट सॉन्ग मैंने बहुत बार किया था। तो मैं सोचता हूँ कि ट्रिम आउट सेगमेंट मैं नहीं यूज़ करता हूँ, मतलब मेरा वीडियो का लेंथ कम हो जाएगा। वैसे ये forty nine minutes forty seconds का वीडियो है, तो इतना छोटे छोटे एक दो एक दो मिनट के सेक्शंस ट्रिम आउट हो गए तो इतना कुछ मतलब प्रॉब्लम नहीं है मुझे, मतलब वीडियो कम होने के बारे में। मतलब वीडियो की लेंथ तो मतलब इतने बड़े वीडियो में से थोड़ा सा इतना कट हो गया तो कुछ इशू है नहीं वैसे, लेकिन फिर भी मैं सोचता हूँ कि क्यों मतलब ट्रिम आउट कर दूँ, क्योंकि रख ही देता हूँ वो पार्ट, सिर्फ म्यूट कर देता हूँ सॉन्ग को। तो ये देखिए अभी मैं म्यूट सॉन्ग इसको मैं क्लिक कर रहा हूँ तो अभी ये यहाँ पर स्क्रीन पर ऐसे आ रहा है, choose how to mute the claimed song. तो यहाँ पर देखिए mute all the sound when the song plays, यानी कि ये जो ड्यूरेशन है, अभी मैं एक इशू के बारे में ही बात कर रहा हूँ, टोटल दो इशू है। तो ये जो इशू है इसको सॉल्व होने के में के लिए कुछ घंटे लगेंगे और उतने टाइम तक मुझे स्क्रीन को ऑन रखना या इंटरनेट को कनेक्ट करके रखने की कुछ ज़रूरत नहीं होती है। यूट्यूब पीछे से ये सब कर देता है काम। जब भी मैं ये मतलब यहाँ पे कंटिन्यू करके क्लिक करूँगा। और एक दूसरा ऑप्शन भी है जिसमें लिखा गया है कि म्यूट सॉन्ग ओनली, यानी कि सिर्फ जो सॉन्ग है जो बैकग्राउंड में प्ले हो रहा था वहाँ पर जब भी मैं गरबा जब भी शूट कर रहा था, तो वो पीछे का जो गाना जो है वो ही सिर्फ म्यूट होगा, और लेकिन वहाँ पे अगर किसी ने बात की होगी या कुछ आवाज़ जो रहेगा वो रिकॉर्ड होगा, लेकिन वो बीटा मोड पे है जैसे यहाँ पर लिखा गया है, तो यानी कि ट्रायल फेज़ शायद है, तो वो मैं ज़्यादा ट्राई नहीं करने वाला हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट इन्होंने भी यहाँ पर ये पहला वाला ऑप्शन क्लिक किया है, तो यहाँ पर मैं सिर्फ अभी यहाँ पर क्लिक करने वाला हूँ कंटिन्यू करके। सो, ये देखिए mute all sound when song plays question mark पूछ रहे हैं। This process may take some while, यानी कि टाइम लगेगा, तो उतने टाइम तक जैसे है वैसे ही मोड में रहेगा ये वीडियो। तो मैं ओके म्यूट करके मैं ये क्लिक कर देता हूँ। तो अभी ये देखिए यहाँ पे ये सर्कल घूम रहा है और video editing is in progress, this may take a while, या इसको मतलब बहुत टाइम लगता है ये सब होने के लिए। तो यहाँ से मैं अभी ये स्क्रीन को मैं क्लिक करूँगा क्रॉस करके और मैं इस, इस स्क्रीन से मैं बाहर निकलूँगा। तो ये था कॉपीराइट इशू के रिगार्डिंग। कॉपीराइट स्ट्राइक जो होता है वो कुछ अलग होता है, वो सीरियस चीज़ होती है। ये तो कॉपीराइट इशू बोलते हैं इसको COPYRIGHT CLAIM COPYRIGHT CLAIM बोलते हैं। तो इसको मैंने ये ऐसा आसानी से हम solve कर सकते हैं। सो, मैंने सोचा कि ये मैं वीडियो बना देता हूँ कि बिकॉज़ बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं उनको फिर मतलब कुछ ऐसे जब भी इश्यूज़ आते हैं तभी कुछ ना कुछ मतलब टेंशन फील होता है। तो वैसा मतलब कुछ आराम से इशू को आप solve कर दे सकते हो COPYRIGHT CLAIM के रिलेटेड। कॉपीराइट स्ट्राइक के बारे में मैं बात नहीं कर रहा हूँ कुछ इस वीडियो में। तो अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।